आज के इस सेशन में आपका स्वागत है और आज हम चर्चा करेंगे on clause number 8.7 sub clause 8.7.2 और ये 8.7 का टाइटल है control of non conforming outputs. तो जैसा कि मैं हर बार करता हूँ, इस बार भी आपको सबसे पहले ये रिक्वायरमेंट जैसे कि स्टैंडर्ड में दी हुई है उसको पढ़ के बताऊंगा। तो control of non conforming outputs clause number 8.7 and sub clause 8.7.2। The organization shall retain documented information that A, B, C, D, there are 4 points in this, is a very small clause. A describes the non-conformity. B describes the actions taken. C describes any concessions obtained. And D identifies the authority deciding the action in respect of non-conformity. तो ये छोटा सा क्लॉज है, अब चर्चा करते हैं हिंदी भाषा में विस्तार में कि ये जो क्लॉज है 8.7 control of non conforming outputs, इसमें जो कुछ हमें रिक्वायरमेंट दी हुई है उसका पालन करते हुए हमें कोई रिकॉर्ड बनाने हैं। तो ये 8.7.2 ये रिकॉर्ड के बारे में है, ये clause, sub clause. Organization shall retain documented information. तो डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन जैसा कि आप समझते हैं, ये इससे मतलब रिकॉर्ड से भी होता है। एक तो हमारे हो गए डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन में प्रोसीजर मैनुअल है, प्रोसीजर्स हैं, क्वालिटी मैनुअल है, एपेक्स मैनुअल है, जो भी हमारे मैनुअल्स हैं वो आ जाते हैं, तमाम सारी कंट्रोल शीट्स आ जाती हैं और साथ में जो हमारे रिकॉर्ड्स हैं वो भी आ जाते हैं। तो डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन में यहाँ मतलब है रिकॉर्ड से। Organization shall retain the documented information that, जिससे कि A describes the non conformity, जो भी प्रोडक्ट या सर्विस में नॉन कन्फॉर्मिटी है उसका डिस्क्रिप्शन पूरा हमारे रिकॉर्ड में मिलना चाहिए, ये है रिक्वायरमेंट। और B describes the action taken. अब जब नॉन कन्फॉर्मिटी पकड़ में आ गई तो फिर हमें प्रोडक्ट को या सर्विस को वहीं पर रोकना होता है, उसको सेग्रीगेट करना होता है, आइडेंटिफाई करना होता है, ये इंश्योर करना होता है कि कस्टमर के पास किसी भी तरीके से ये चीज़ ना जाने पाए।
तो इस सब का जो रिकॉर्ड है, जो एक्शन हम लेते हैं तो उसका रिकॉर्ड भी हमें मेंटेन करना है। और इसके अलावा कई बार नॉन कन्फॉर्मिटी ऐसी होती है जहाँ पे कि कोई कंसेशन लेकर के और उसको रिलीज़ किया जा सकता है, या कस्टमर स्वयं ही कहता है कि भाई ये तो बहुत छोटी सी चीज़ है, आप इसको ठीक कर दीजिए, हमें दे दीजिए प्रोडक्ट या सर्विस को। तो उस हिसाब से उस कंसेशन को इम्प्लीमेंट करके और उसकी परमिशन अपने लोगों से भी लेनी होती है। तो इन सब चीज़ों का हमें रिकॉर्ड रखना होता है कि क्या कंसेशन हमने लिया अपने अथॉरिटी से और उसको इम्प्लीमेंट किया और उसके बाद प्रोडक्ट या सर्विस को हमने कस्टमर को हैंड ओवर किया। और लास्ट पॉइंट है D, identifies the authority describing the action in respect of non conformity, कि हमारे जो संस्थान की किस अथॉरिटी से हमने परमिशन ली थी, ये जो भी हमने कंसेशन लिए हैं या जो भी हमने चेंजेस किए हैं नॉन कन्फॉर्मिंग प्रोडक्ट में, तो नॉन कन्फॉर्मिंग प्रोडक्ट के ऊपर जो एक्शन हमने लिए हैं उसकी परमिशन हमें किस अथॉरिटी ने दी है, तो उसका उस अथॉरिटी का पूरा ब्यौरा जो है हमें रिकॉर्ड में मेंटेन करना होता है। तो ये चार चीज़ें हमें रिकॉर्ड में मेंटेन करनी है। तो मुझे उम्मीद है कि ये छोटा सा क्लॉज है, ये रिक्वायरमेंट आपको समझ में आ गई होगी। और किसी वजह से अगर आपको ये रिक्वायरमेंट नहीं समझ में आई तो भाई इसका अपना कमेंट इसी वीडियो के नीचे दे दीजिए, मैं दोबारा से कोशिश करूँगा आपको समझाने की। और मेरे वीडियोज़ अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो भाई मुझे थम्स अप भी दीजिए, लाइक भी दीजिए और मेरे वीडियोज़ को शेयर करना मत भूलिए। आपस में शेयर कीजिए, जो लोग आईएसओ से रिलेटेड हैं, जो आपके कुलीग्स हैं और जो आपके जानकार लोग हैं जो आईएसओ की फील्ड में काम कर रहे हैं, उन तक ये वीडियो पहुंचेगा तो जो इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज मेरे से आपके बीच में हो रहा है तो उसका फ़ायदा उन्हें भी मिलेगा और मुझे बड़ी खुशी होगी अगर आप ऐसा करते हैं तो। तो ऐसा करने की कोशिश करिए। और दूसरी चीज़ ये कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि जैसे ही मैं वीडियो ये लोड करूं तो ये इन्फॉर्मेशन तुरंत आपके पास तक पहुंचेगी कि भाई वीडियो लोड हो गया है, आप इसको देख सकते हैं। और इससे पिछला वीडियो तो मैंने सैटरडे की बजाय संडे संडे की बजाय सैटरडे को ही लोड कर दिया था, क्योंकि संडे को कुछ मुझे उम्मीद थी कि मैं बिज़ी हो जाऊंगा किसी कारणवश, तो इसलिए मैंने सैटरडे को ही लोड कर दिया था। आप लोगों ने देखा ही होगा उसको।
तो ये है टोटल रिक्वायरमेंट इस क्लॉज की और आपने समझ ली है इसको। और जैसा कि मैंने बताया कि आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब वीडियो लोड हो तो आपके पास इंफॉर्मेशन तुरंत पहुँचे। तो थैंक यू वेरी मच और मिलते हैं अगले संडे फिर दूसरे वीडियो पे, नेक्स्ट क्लॉज पे। और अगला क्लॉज है performance evaluation clause number nine, तो उसके ऊपर चर्चा होगी विस्तार से। तो धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए और मिलते हैं अगले संडे। नमस्ते।